सब्सक्राइब करें मेरा चैनल सोपर टेकनोलजी लेटस्ट वीडियो के लिए बेल आइकोन दुबाएं वेलकाउन टू मैं चैनल सोपर टेकनोलजी मेरा नाम दीब दूर्ड दोस्तो वट्साइब के लिटर मैं आल्लेड वीडियो अप्लोड कर चुका हूँ वट्साइब पे विडाउट सेव नंबर मैं से कैसे सेंड करना है दोस्तो आज हम इस वीडियो में देखने वाल है कि अगर आप ड्यूल ओफिशल वट्साइब यूज करना चाहते हूँ विडाउट ड्यूल एप एंड विडाउट एनी थर्ड पार्टी एप तो कैसे करना है यह सभी देखने के लिए बढ़े रहे मेरी वीडियो के एंड तक दोस्तो स्टैब बाइ स्टैब देखें कि ऑफिशल ड्यूल वट्साइब कैसे यूज करना है विडाउट इंस्टालिंग एनी अनॉफिशल वट्साइब दोस्तो पहले हम नॉर्मल वट्साइब प्ले से यहाँ ओपन strips कर आपके पने नमबर न है and next पर क्लिक करने उसके बाद ok पर क्लिक करने दोस्तो जैसे आप ok पर क्लिक करोगे तो उसके बाद आपके पास एक sms आएगा दोस्तो अगर आप उसी phone में same same use कर रहे हैं तो sms को phone automatically detect कर लेगा and उसके बाद आपनी continue पर क्लिक करने allow context को allow कर दिने and access photos, media and files को भी allow कर दिने दोस्तो यहाँ पर आपने अपना name एंटर करने उसके बाद आपने next पर क्लिक करने दोस्तो इस type से आपका यह first number का whatsapp है जो हम normal whatsapp यूज करते हैं वो configure हो जाएगा अभी हम देखते हैं कि second whatsapp कैसे यूज करने दोस्तो उसके लिए फिर से आपने play store में visit करने दोस्तो उसके बाद आपने यहाँ पर type करने whatsapp business दोस्तो जैसी आप whatsapp business एंटर करोगे तो आपके पास second whatsapp install करने की option हैगी दोस्तो यह भी official whatsapp है कोई यह unofficial नहीं है कोई यह third party app नहीं है तो आप इसे safely easily अपनी phone में install कर सकते हैं दोस्तो जैसे आपके पास second whatsapp install हो जाएगा उसके बाद आपने open पर click करने के बाद आपके पास यहाँ पर option हैगी अपने यहाँ पर click करने के आपके पास यहाँ पर option आएगी same number की जो आपने पहले use किया है लेकिन आपने यहाँ पर type करना है different number use a different number तो आप यहाँ पर click करके अपना second number enter कर सकते हूँ जैसे यहाँ पर मैं अपना second number enter कर रहा हूँ दोस्तो अगर आपकी कोई query है तो आप इस number पर मुझे whatsapp कर सकते हूँ उसके बाद आपने next पर click करना है दोस्तो यह option आपको तब show होगी अगर आप two step verification यूज़ कर रहा है अपने phone में आपने यहाँ पर अपना two step verification pins enter कर देना है otherwise आपके पास SMS की option आएगी तो आपने SMS फिल कर देना है दोस्तो यहाँ पर मैं two step verification यूज़ कर रहा था इसलिए मुझे two step verification की option आईगी है अगर otherwise आपके यहाँ पर SMS की option आएगी तो आपने यहाँ पर SMS के through जो आपके पास pin आएगा तो आपने pin फिल कर देना है दोस्तो उसके बाद यहाँ पर आपके पास option आएगी media को restore करने की अगर आपके पास आपके media का backup है तो आपने यहाँ से पर click कर कर की media का जो backups सी restore कर लेने and next पर click करने दोस्तो आप अपने अपने नःम एंटर करने and next पर click कर दिने दोस्तो अगर आप अपनी business की details डालना चाहते तो आपने ''Explore' पर click करने अदरवाइस आपने not now पे क्लिक कर देना है तदर आपके पास यहाँ पे option आगी back up की तो आपने यहाँ पे क्लिक करके अपना back up चूज कर लेना है उसके बाद email id चूज करनी है जिसके दुरू आप अपना back up लेना चाहते हो दोस्तो इस टाइब से आपके phone में dual whatsapp install हो जाएंगे अभी मैं यहाँ पे आपको main screen पे show कर रहा हूं कि मेरे पास अभी dual whatsapp install हो गए है दोस्तो अगर आपके whatsapp या किसी other education app कर कोई query या कोई suggestion है तो मेरी वीडियो के comment box में comment कीजिए मैं आपके हर comment कर अप्लाई करूंगा thank you for watching please subscribe channel for more technical updates